प्लस वन आर्ट्स क्लास आज हम करेंगे आधुनिक कविता भाग में सातवीं कविता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा लिखित। इसके प्रश्न उत्तर है, वो मैं भेज रही हूँ। आपने इसकी प्रसंग सहित व्याख्या में बाद में हम करेंगे। इसमें वह तोड़ती पत्थर के है इसके और साथ में उसके है कि जागो फिर एक बार कविता के। पहले तोड़ती पत्थर में कविता के आधार पर पत्थर तोड़ने वाली का चित्रांकन करो। कहता पत्थर तोड़ने वाली सामने रखी युवती पूरी रूप से जवान है, किंतु निर्धनता के कारण उसके कपड़े की तर तर हो रहे हैं, कि उसके कपड़े फटे हुए हैं। इलाहाबाद के एक रास्ते पर आंखें नीचे किए पत्थर तोड़ रही है। कोई इसमें तोड़ने वाली, पत्थर तोड़ने वाली स्त्री के बारे में, गरीबी के बारे में बताया गया कि वह इतनी कड़कती धूप में किस प्रकार काम कर रही है, अपने काम में मस्त है। और कवि को ऐसे नज़रों से देखा जैसे मार खाकर रोया ना हो, कि वह अपनी दुर्दशा पर दुखी भी है, परंतु कुछ कर ना पाने के कारण अपने काम में पूरी तरह से लीन है। तोड़ती पत्थर कविता में कवि ने ग्रीष्म ऋतु का वर्णन कि गर्मी में इतनी लू चल रही है, फिर भी वह मजबूरी के कारण इस काम को बड़े अपनी बड़े ही मेहनत के साथ कर रही है। दोपहर का समय है, दहकती हुई लू सबको जला देने पर चारों तरफ से फैल रही है। नेक्स्ट है, कर्म में लीन होते हुए तोड़ते पत्थर तोड़ने वाली युवती के मन में क्या विचार जागे कि कवि की ओर देखने से पहले उसे भवन की ओर डरते हुए देखा कि कहीं कोई देख तो नहीं रहा। वह अपने मन में गरीबी, पीड़ा, असहायता के कारण दुखी, उसने सोचा ईश्वर ने उसे गरीबी क्यों दी। ये थी तोड़ती पत्थर। नेक्स्ट है जी, जागो फिर एक बार, सवा सवा लाख पर एक को चढ़ाऊंगा। पंक्ति किसने लिखी हुई है? गुरु गोविंद सिंह जी ने, कि वह जिन्होंने अपने सारे पुत्रों को वार दिया। इस बात को जलाते वो बताते कि हम भारतीय दुश्मनों के एक लाख के बराबर हैं, हमें अपनी शक्ति को पहचान कर सबल बनना चाहिए, मजबूत बनना चाहिए। सिंगनी और महेश माता के उदाहरण कि बाहरी शक्ति पर आक्रमण मुकाबला हमें किसी भेड़ के समान चुपचाप ना खड़कर शक्तिशाली मनुष्य के अनुसार कोई हमारी तरफ आंख भी ना कि जागो एक एक बार में सूर्यकांत त्रिपाठी ने सिंगड़ी के समान हमें जाकर प्रेरणा दी है कि हमें उनके सामने घुटने नहीं टेकने चाहिए। इस कविता का केंद्रीय भाव बौद्धिक शक्ति से भारी दुश्मन का डटकर मुकाबला करना चाहिए, निडर बनना चाहिए। इसके साथ ही इसके अधिक लघु लघु उत्तरात्मक प्रश्न है। सूर्यकांत त्रिपाठी का जन्म अठारह बंगाल के मेदिनीपुर ज़िले में महिषादल नामक स्थान पर हुआ। निराला जी के पिता का नाम पंडित राम साय त्रिपाठी, जो उन्नाव के गढ़कोला गाँव के निवासी, महिषादल रियासत में कोषाध्यक्ष की नौकरी। निराला जी की पत्नी मनोरा देवी। संतानें दो, एक पुत्र रामकृष्ण, पुत्री सरोज। पुत्री का निधन 1935। सरोज स्मृति कैसा गीत है? शोक गीत है। निराला जी का निधन 15 अक्टूबर सन उन्नीस सौ इकसठ में। इनकी प्रमुख काव्य रचनाएँ गीतिका, परिमल, अनामिका, मीशा, अपना अपरा अर्चना, सरोज स्मृति, राम की शक्ति, पूजा, नए पर आदि। इसमें इलाहाबाद के रास्ते एक तोड़ती पत्थर सवान सांवली जवान युवती को। कवि निराला के भारतवासियों को किसकी याद दिलाई? गुरु गोविंद सिंह जी की। इस कविता के रचनाकार सूर्यकांत त्रिपाठी। मजदूर महिला भीषण गर्मी में सड़क के किनारे क्या कर रही थी? पत्थर तोड़ रही थी। मजदूर मलिया महिला पत्थर क्यों तोड़ रही थी? अपना पेट भरने के लिए। हाथ में क्या था? बाड़ी हथौड़ा। निराला के हृदय को किसने छुआ? मजदूर महिला की दुख भरी नजर ने। रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। शत्रुओं के लिए किसके सवा लाख? आजकल के युवकों में संयम का समावेश। निराला भारतवासी किसका प्र गुरु गोविंद सिंह। अतीत में हमारे देश में गौरवशाली वीर हुए हैं। जागो फिर एक बार कविता में किस नदी का? सिंधु नदी। वीरों ने के लिए मुक्ति क्या है? देश के लिए रक्षा की वीरगति। गुरु गोविंद सिंह ने न दू दू करती अग्नि, उस अग्नि के मृत्यु जलकर बाहर। लास्ट क्वेश्चन है, मृत्यु पर विजय प्राप्त करने वाले देवता कौन थे? भगवान शंकर। आ यही क्वेश्चन आपने अच्छी तरह करने हैं जी। Thank you.